हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं गौरव और इस वीडियो में जिस यूएफा चैंपियंस लीग के राउंड ऑफ 16 के मैच का हम प्रीव्यू करने वाले हैं वो खेला जाएगा Real Madrid versus RB Leipzig के बीच। तो रियल मैड्रिड आप जानते होंगे ललीगा का ही नहीं वर्ल्ड का भी बेस्ट क्लब माना जाता है, बहुत सक्सेसफुल भी है यूएफा चैंपियंस लीग में। और जो इनके अपोनेंट है वो है आरबी लाइपज़िग, जो कि जर्मन बुंदेसलीगा में खेलता है और वहाँ के टॉप टू थ्री क्लब्स में काउंट होता है। अब ये जो फिक्सचर है, इस फिक्सचर का फर्स्ट लेग ऑलरेडी हो चुका है जो लेप्जिग के होम में हुआ था, और उस लेग में रियल मैड्रिड ने वन नील से लेप्जिग को हरा के एक गोल की यहाँ पे लीड ले ली है। तो जो एक गोल आया था वो ब्राहिम डियाज ने मारा था। अब रियल मैड्रिड के पास इस मैच में जो है एक गोल का एडवांटेज है। अब इस वाले मैच की बात की जाए, मैच रियल मैड्रिड के होम में है, रिसेंट फॉर्म उनकी बहुत अच्छी है, ओवरऑल क्वालिटी में और लेप्जिग के कंपैरिजन में बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग टीम है। तो सभी चीज़ों को देखते हुए मैं यही कहूँगा कि लेप्जिग ऑल्दो थोड़ी बहुत फाइट दे सकते हैं, उनके पास भी कुछ क्वालिटी प्लेयर है, लेकिन रियल मैड्रिड इस मैच को जीतने के लिए एक क्लियर कट फेवरेट टीम होने वाली है। तो अभी के लिए स्मॉल लीग में हम मैड्रिड को ही बैक करके अपनी टीम बनाने वाले हैं। अब गाइस सबसे मेन चीज़, इस मैच की लाइनअप आने के बाद जो भी फाइनल टीम अपडेट होगी वो आपको मिलेगी हमारे Telegram Channel में। तो जो मेरे Telegram Channel का लिंक है आपको या तो मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या आपको मिल जाएगा टॉप पिन comment में, ज्वाइन कर लीजिए। अब हम आए थे डायरेक्ट प्रोबेबल लाइनअप पे और पहले स्टार्ट करते हैं फेवरेट्स रियल मैड्रिड से। तो ये फेवरेट हैं, अभी मैं इनके मैक्सिमम यानी कि मैं सेवन प्लेयर रियल मैड्रिड के पिक करने वाला हूँ। तो रियल मैड्रिड की प्रोबेबल इलेवन पे नजर डालते हैं। लुनिन होने वाले इनके गोलकीपर, जो इनके बैकअप गोलकीपर हैं। चार इनके डिफेंडर होंगे, करवाहाल, रूडिगर, चुआमेनी और फर्लांड मेंडी। अब इनके मिलिटाओ हो गए, अलावा हो गए, दोनों इंजर्ड हैं, इस वजह से रूडिगर के साथ जो चुआमेनी जो कि एक डिफेंसिव मिडफील्डर है उनको मेकशिफ्ट सेंटर बैक खेलना पड़ेगा। फिलहाल चुआमेनी मिडफील्ड में लिस्टेड हैं और उनके अलावा जो बाकी तीनों डिफेंडर है करवाहाल, रूडिगर, फर्लांड मेंडी, ये तीनों आपको डिफेंस सेक्शन में मिल जाएंगे। अभी अगर इस मैच में किसी एक टीम को क्लीन शीट के लिए बैक करना होगा वो मैं रियल मैड्रिड को करूंगा। तो आप चाहे तो ये तीनों के तीनों ही डिफेंडर ले आ सकते हैं, लेकिन अभी के लिए मैं दो एक्स्ट्रा मिडफील्डर ले आ रहा हूँ, तो मैं तीन डिफेंडर नहीं ले आ रहा हूँ इनके, मैं सिर्फ दो ही डिफेंडर पिक कर रहा हूँ। और जो फिलहाल मेरी टॉप टू चॉइस है वो है Carvajal and Rudiger. Carvajal attacking wise बहुत इंप्रेसिव है, डिफेंसिव भी करते हैं, जबकि रूडिगर बड़े मैच के प्लेयर हैं, हेडर में गोल मारते हैं रेगुलर और डिफेंसिव वाइज और पासिस वाइज अच्छे हैं। तो इस वजह से मैंने करवाहाल और रूडिगर लिया। अभी के लिए मैंने मेंडी को ड्रॉप किया, लेकिन अगर आपको तीन डिफेंडर लेने हैं तब आप मेंडी भी पिक कर सकते हैं, बट फिलहाल मैं फर्लांड मेंडी को ड्रॉप कर रहा हूँ। चुआमेनी और कामाविंगा दोनों डिफेंसिव ही रहेंगे, ज़्यादा उतना अटैक नहीं करेंगे, तो मैं इन दोनों को भी मिडफील्ड में इग्नोर कर रहा हूँ। अब मिडफील्ड में मैं क्रूस, बेलिंगम और फेडे वलवर्डे इन तीनों को भी करूंगा।
बेलिंगम बताने की जरूरत नहीं है, टेलिस्मैन है रियल मैड्रिड के टॉप स्कोरर है, रेड हॉट फॉर्म में और मोस्ट प्रोबेबली ये पेनल्टी भी लेंगे, तो क्लियर कट कैप्टनसी ऑप्शन होंगे। क्रूस एक ऐसे प्लेयर हैं जिनके बिना गोल असिस्ट के 25, 30, 35 पॉइंट गारंटीड आते हैं। इसके अलावा कॉर्नर फ्री किक लेते हैं तो उससे असिस्ट वगैरह का चांस भी बढ़ता है, तो मैं क्रूस को ले रहा हूँ। ऑल्दो आप चाहे तो फेडे वलवर्डे को ड्रॉप करके इनका थर्ड डिफेंडर ले सकते हैं, बट वलवर्डे भी मुझे रूडिगर जैसे बड़े मैच के प्लेयर लगते हैं, बड़े मैचेस में शाइन करते हैं, एक तो डिफेंसिव कंट्रीब्यूशन भी करते हैं और बड़े मैचेस में तो इनके बीच बीच में गोल असिस्ट भी आ जाते हैं। पास्ट में हमने काफ़ी देखा है, इस वजह से बिग मैच है, नॉकआउट है, तो मैं अभी के लिए वलवर्डे पे ट्रस्ट कर रहा हूँ। बट अगर आपको लगता है मे बी गोल असिस्ट में कंट्रीब्यूट नहीं कर पाएंगे तो आप इनको हटा के सीधे सीधे डिफेंस में मेंडी ले सकते हैं, बट अभी के लिए मैं वलवर्डे भी ले गया। बाकी जो इनके फॉरवर्ड टू है विनीसियस जूनियर और रॉड्रिगो, ये दोनों भी मस्ट पिक हैं, दोनों ही गोल स्कोरिंग ऑप्शन है, खासतौर पे विनीसियस जूनियर तो रेड हॉट फॉर्म में चल रहे हैं। तो ये रियल मैड्रिड की इलेवन थी। अभी मैंने टोटल सेवन प्लेयर यहाँ से पिक किए, मैं दो डिफेंडर ले गया हूँ, करवाल, रूडिगर। इसके अलावा मैं क्रूस, वलवर्डे, बेलिंगम, रॉड्रिगो और विनी जूनियर को लेके गया हूँ। बाकी पेनल्टी मोस्ट प्रॉब्ली बेलिंगम लेंगे, अगर वो नहीं लेते तो फिर रॉड्रिगो या विनीसियस में कोई एक ले सकता है। और ये अभी तक के रियल मैड्रिड के सीजन के स्टेट है ला लीगा के, आप ये स्टेट देख सकते हो। अपोनेंट की बात करने से पहले एक बार फिर से रिमाइंड दिलाऊंगा, इस मैच की फाइनल टीम में अपडेट के लिए आपको मेरे Telegram Channel से ज्वाइन करना है। तो जो मेरे Telegram Channel का लिंक है आपको या तो मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या आपको मिल जाएगा टॉप पिन comment में, ज्वाइन कर लीजिए। अब हम बात करते हैं अपोनेंट लेप्जिग की। तो पीटर गुलाशी होने वाले इनके गोलकीपर। रियल मैड्रिड मेरे अकॉर्डिंग ज़्यादा अटैक करेगी तो मैं गोलकीपर इनके गुलाशी लूंगा। चार इनके डिफेंडर हैं, हेनरिक्स, विली ऑर्बन, लुकेबा और रोम। फिलहाल मैं यहाँ से एक डिफेंडर मुझे कंपलसरी ले आना पड़ेगा क्योंकि मैं सिर्फ दो ही डिफेंडर ले आ रहा हूँ रियल मैड्रिड के, तो एक का मेरे पास स्पॉट खाली है। तो अभी के लिए जो मेरी नंबर वन चॉइस है वो है इनका राइट बैक हेनरिक्स। अब अगर आपको हेनरिक्स नहीं लेना तो आप लेफ्ट बैक रोम भी ले सकते हैं, लेकिन जो हेनरिक्स है वो डिफेंसिव ज़्यादा बेटर है, जबकि रोम जो है अटैकिंग वाइज ज़्यादा बेटर है। तो अगर आपको कोई एक डिफेंडर लेना है तो दोनों फुल बैक्स में किसी एक को ले सकते हो, बट अभी के लिए मैं इनका राइट बैक हेनरिक्स ले आ रहा हूँ। बाकी मैं तीनों डिफेंडर ऑर्बन, लुकेबा और रोम को इग्नोर कर रहा हूँ। श्लेगर और हाइदारा दोनों डिफेंसिव मिडफील्ड में खेलेंगे, लेकिन मैं फिलहाल दोनों को इग्नोर कर रहा हूँ। मैं भी किसी एक को लेना, हाइदारा स्लाइटली ज़्यादा बेटर है डिफेंसिव पॉइंट के मामले में, बट अभी के लिए मैं श्लेगर और हाइदारा दोनों को लेके सॉरी दोनों को इग्नोर करके गया हूँ। अब ओल्मो और सिमोन्स खेलेंगे मिडफील्ड में, अटैकिंग मिडफील्ड में। अगर आप फॉर्म वाइज देंगे, ओवरऑल सीजन वाइज देंगे, जिसने अच्छा किया वो जावी सिमोन्स है, सेफ भी रहेंगे, सिलेक्शन भी हाई है। लेकिन मैं यहाँ पे एक छोटा सा रिस्क ले रहा हूँ, मैं बड़े मैच में डैनी ओल्मो पे ट्रस्ट कर रहा हूँ। डैनी ओल्मो भी एक बहुत क्वालिटी प्लेयर है, लेकिन रिसेंटली इनको मिनट्स बहुत ज़्यादा नहीं मिले, किया तो अच्छा है बट ये बड़ा मैच है, मुझे ऐसा लगता है ऑल्मो यहाँ पे ज़्यादा बेटर कर सकते हैं, तो मैं उनको ले गया। बट आपको सेफ जाना होगा, आप एनी डे शावी सिमोन्स को ले सकते हैं, बट अभी के लिए मैं डैनी ऑल्मो ले गया और मैं एक रिस्क ले रहा हूँ, मैं शावी सिमोन्स को इग्नोर कर रहा हूँ। फॉरवर्ड में आपको दोनों सेस्को और ओपेंडा मिलेंगे। अब इन दोनों में हम किसी एक को ही ले पाएंगे क्योंकि ऑलरेडी मैं विनीसियस और रॉड्रिगो को ले रहा हूँ, तो एक ही स्पॉट है, तो मैं यहाँ पे भी सेफ गया, मैं इनके टेलिस्मैन और ओपेंडा को ले गया हूँ जो इनके टॉप स्कोरर है लीग में, और पेनल्टी भी ओपेंडा लेते हैं, तो मैं ओपेंडा ले गया। और सेस्को को जो है अभी के लिए मैं अपनी टीम में एडजस्ट नहीं कर पाया। ऑल्दो रिसेंट फॉर्म सेस्को की भी अच्छी है, मे भी किसी को लगता है ओपेंडा तो फ्लॉप होंगे, आप रिस्क टेकर है, लेकिन सेस्को अच्छा करेंगे तो ये वाला पंट आप ले सकते हैं ओपेंडा हटा के सेस्को वाला। बट अभी के लिए मैं ओपेंडा ले रहा हूँ और मैं सेस्को को इग्नोर कर रहा हूँ। तो ये आरबी लेप्जिग की इलेवन थी। फिलहाल मैंने टोटल फोर प्लेयर लिया, मैं गोलकीपर गुलास्ची ले गया, डिफेंसिव ले गया हेनरिक्स, इसके अलावा मैं ओल्मो और ओपेंडा को लेके गया हूँ। पेनल्टी टेकर ओपेंडा ही है। बाकी अभी तक के लेप्जिग के इस सीजन के स्टेट हैं जर्मन बुंदेसलीगा के, आप ये स्टेट देख सकते हो। अब आ जाते हैं मेरी इस मैच की prediction में, तो मैं एक three one Real Madrid victory के साथ जा रहा हूँ। तो अभी ये मेरी डेमो ऑफ टीम है। गोलकीपर मैंने गुलास्ची लिए लेप्जिग के, उनके एक डिफेंडर हेनरिक्स लिए, लेकिन आप इनके प्लेस में रोम ले सकते हैं। दो मैंने रियल मैड्रिड के डिफेंडर लिए रूडिगर और करवाहाल। मिडफील्ड में मैंने वलवर्डे, क्रूस और बेलिंगम लिए मैड्रिड से, वहां से मैंने ओल्मो लिए और फॉरवर्ड में मैंने रोड्रिगो विनीसियस और वहां आरबी लेप्जिग से मैंने ओपेंडा को पिक किया है। अब आप यहाँ पे दो तीन चेंजेस कर सकते हैं इस टीम में। पहला चेंज ये हो सकता है, अगर आपको लगता है वलवर्डे का गोल असिस्ट नहीं आएगा तो आप इनको हटा के डिफेंस में फरलांड मेंडी ले सकते हैं। दूसरा चेंज ये हो सकता है, आपको सेफ जाना है तो आप ओल्मो हटा के शावी सिमोन्स ले सकते हैं। तीसरा, अगर आपको ओपेंडा भी ट्रस्ट नहीं है या तो आप इनके प्लेस में सेस्को ले सकते हैं या आप मिडफील्ड में इनके ओपेंडा वाले प्लेस में भी शिमोन्स को पिक करके चल सकते हैं। तो ये आप चेंजेस इस टीम में कुछ कर सकते हैं। बाकी कैप्टनसी जो है मैंने बेलिंगम को ही दी है, वीसी मैंने विनीसियस जूनियर को दिया है, ये दोनों का कॉम्बिनेशन ही सेव रहेगा। मे भी हल्का डिफरेंशियल जाना है, किसी को क्लोज मैच लग रहा तो ओपेंडा को वीसी कर सकता है, बट अभी के लिए मैं सेफ ही जाऊंगा। मैं बेलिंगम और विनीसियस जूनियर के कॉम्बिनेशन को ही अपना सीवीसी करने वाला हूँ। तो अभी ये मेरी डेमो ऑफ टीम थी। अपडेटेड जो भी फाइनल टीम होगी वो आपको मिलेगी हमारे Telegram Channel में। तो जो मेरे Telegram Channel का लिंक है आपको या तो मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या आपको मिल जाएगा टॉप पिन comment में, ज्वाइन कर लीजिए।